नमस्कार, मैं Himanshu Mishra और आप देख रहे हैं THE INSIDE STORY। आज बात होगी नागालैंड और Meghalaya की, क्योंकि आज वहां पर वोटिंग हुई है, बम्पर वोटिंग हुई है। जिस तरह से त्रिपुरा में इक्यासी फीसदी वोटिंग हुई थी, उसी तरीके से Meghalaya में चौहत्तर फीसदी और नागालैंड में तिरासी फीसदी वोटिंग हुई है। ये वोटिंग क्या कहती है, कौन आगे कौन पीछे, पूर्वोत्तर में किसका शासन होने जा रहा है, दो मार्च को वो पता चलेगा। लेकिन उससे पहले, क्योंकि हम ये बताते हैं कि किसका दबदबा ज्यादा दिख रहा है। Sanjeev Trivedi जी वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ हैं ही। संजीव जी, किसका दबदबा, कहां से शुरू करें, Meghalaya से या नागालैंड से?
देखिए, शुरुआत हम पहले तो तीनों राज्यों को एक साथ लेकर करें, फिर एक एक राज्य आप जैसे कहेंगे वैसे कर लेंगे।
हाँ हाँ ठीक।
ये जो चुनाव हैं, नौ राज्य के चुनाव होने हैं इस साल, उसमें से तीन राज्य के चुनाव हो गए।
हम्म हम्म
अब तीन राज्य के चुनाव जो हुए हैं उनका नतीजा दो तारीख को आएगा।
हम्म
और आज दो राज्यों में चुनाव हुए हैं, Meghalaya और नागालैंड में, और इसके पहले सोलह फरवरी को त्रिपुरा में हुए थे चुनाव।
हम्म
और कहा यही जा रहा है कि ये जो चुनावी नतीजे उत्तर पूर्व से आएंगे, ये उत्तर पूर्व के ही नतीजे नहीं होंगे।
हम्म
ये दरअसल ये बताएंगे देश को कि आने वाले समय में जब वो चुनाव उत्तर पूर्व से खिसक करके मध्य भारत में आने वाले हैं तो दशा दिशा क्या रहने वाली है चुनाव की, लोगों का मन मिजाज क्या है, और किस तरह से भारतीय जनता पार्टी, जिसने एक मजबूत पकड़ पिछले दस सालों में उत्तर पूर्व में बना ली है, पहले उसकी मौजूदगी बहुत कम थी, अगर वो वहाँ कायम रह जाती है तब तो ये समझा जाएगा कि आ, उसका जलवा कायम है और आ, उसका असर आपको मध्य भारत में जो चुनाव होने वाले हैं, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, इन सब जगहों पर भी, और दक्षिण में जो कर्नाटक के चुनाव है वहाँ भी रहने वाला है।
हम्म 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 कर्नाटक। हम्म हम्म
लेकिन अगर मामला थोड़ा हिल रहा है तो वो मुद्दे जो बार बार उठाए जा रहे हैं BJP के खिलाफ, क्या उनका असर होने लगा है, ये बात स्पष्ट हो जाएगी।
हम्म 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 हम्म
तो शुरुआत कर लीजिए Meghalaya से।
चलिए, तो Meghalaya में क्या रहने वाला है, क्योंकि चौहत्तर फीसदी वोटिंग हुई है, साठ सीटें, हालांकि तीनों ही राज्यों में साठ सीटें हैं, तो क्या मिजाज, किसका पलड़ा जो है भारी नजर आ रहा है?
अब देखिए, इंटरेस्टिंग है Meghalaya और नागालैंड दोनों ऐसे राज्य। Meghalaya में पचहत्तर फीसदी के आसपास क्रिश्चियंस, नागालैंड में अठासी फीसदी के आसपास क्रिश्चियंस, और इन राज्यों में भारतीय जनता पार्टी का अपना एजेंडा, और बावजूद इसके वहां पर वो मजबूती से चुनाव लड़ रही है।
हाँ। हम्म हम्म हम्म
हम भारतीय जनता पार्टी का ही नाम इसलिए ले रहे हैं क्योंकि नागालैंड में भी
हम्म
और Meghalaya में भी, दोनों जगहों पर सत्ता में भारतीय जनता पार्टी थी।
हम्म।
तो आप ये समझ लें कि बावजूद इसके कि नागालैंड और Meghalaya में जो वहाँ की आबादी है वो कोई हिंदुत्व के लिहाज से, राष्ट्रवाद के लिहाज से, ये जो कोर इश्यूज हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड के लिहाज से, ये मुद्दे नहीं है वहाँ पर।
हम्म।
बावजूद इसके भारतीय जनता पार्टी ने वहाँ पर पकड़ बनाई है और इसका बड़ा श्रेय जाता है जब 2016 में एनडीए बनाया गया था। एनडीए का मतलब नॉर्थ ईस्ट डेमोक्रेटिक अलायंस, एक ऐसी व्यवस्था जो कि उत्तर पूर्व के दलों को समेटती है और उनको एक करने की कोशिश की करती है भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में।
अलायंस। हम्म। हम्म।
और उसमें जब से हेमंत बिस्व शर्मा भारतीय जनता पार्टी में आए और उन्होंने मेहनत किया और पहले तो वो असम में मुख्यमंत्री बने और अब उनकी कोशिश है कि पूरे उत्तर पूर्व में भारतीय जनता पार्टी की पकड़ को मजबूत करना है, तो वो हर तरह से हर चुनाव में लग जाते हैं। Meghalaya की बात करें तो पूरे देश को Meghalaya से सबसे बड़े नेता जो हैं वो याद आते हैं पीए संगमा।
हम्म।
संगमा साहब यहाँ केंद्र में आ, आ, स्पीकर थे और बड़े ही पॉपुलर स्पीकर लोकसभा के, और उनके लड़के हैं कॉनराड, कॉनराड संगमा।
हम्म। हम्म।
कॉनराड संगमा की जो पार्टी है एनपीपी,
हम्म।
तो एनपीपी और BJP मिलकर के सरकार चला रहे थे। अचानक से चुनाव के ठीक पहले, ये जो 2023 के चुनाव है, दोनों के बीच डिफरेंस हो गया।
हम्म।
तो अब एनपीपी कॉनराड संगमा की अलग लड़ रही है, BJP अलग लड़ रही है, और विपक्ष में सबसे बड़ी पार्टी थी 2018 के जो चुनाव हुए थे उसमें congress.
हम्म। हम्म।
लेकिन धीरे धीरे उनके विधायक निकलते चले गए। पहले तो 21 सीट जीत करके आए थे, उसके बाद जब उनके विधायक निकलने लगे तो सबसे बड़ा झटका उन्हें तब लगा
हम्म। हम्म।
जब 17 बचे थे विधायक, उसमें से 12 निकल करके तृणमूल congress में जा मिले।
हम्म।
तो आज की तारीख में स्थिति देखिए कितनी कमज़ोर है वहां पर कि चौथे या पांचवें नंबर पर congress चल रही है, यानी कि लड़ाई में एनपीपी
हम्म। हम्म।
फिर BJP, ये दोनों चूंकि सत्ता में थे, और विपक्ष अब congress न बन के टीएमसी बन गया।
हम्म। हाँ, वो गुस्सा भाषण में दिखा भी राहुल गांधी के।
हाँ जी हाँ जी हाँ, देखिए उनकी पार्टी को तोड़ दिया गया तो नाराज़गी उन्होंने जताई, क्योंकि राहुल गांधी गए Meghalaya, शिलोंग में उन्होंने भाषण दिया और कहा कि देखिए ये लोग हमेशा हमें हरवाने के लिए हर जगह जाते हैं, गोवा भी आ गए थे, गठबंधन है इनका BJP से।
हम्म। BJP के गठबंधन है इनका। हाँ।
तो आप देखिए कि विपक्ष में टीएमसी खड़ी है और वो मजबूती से चुनाव लड़ रही है।
हम्म।
वहाँ पर एनपीपी सबसे प्रबल पार्टी के तौर पर इस बार भी कहा यही जा रहा है कि वहाँ कोनराड संगमा के खिलाफ मुख्यमंत्री चूँकि रहे तो थोड़ी नाराज़गी जैसी है, क्योंकि वहाँ जो स्थानीय मुद्दे हैं ख़ास तौर पर, देखिए ये तीनों राज्य ऐसे राज्य हैं जहाँ पर स्थानीय मुद्दे बड़े प्रभावी हैं और तीनों राज्यों में अलग अलग राज्य बनाने या देश बनाने की मांग है, अलग देश बनाना चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे कि आप अगर आ जाए Meghalaya की हम बात कर रहे हैं तो वहाँ गारो, खासी और जैंतिया तीन भाग हैं। तो गारो हिल्स जो है बोलता है हमें अलग देश बना दो, वहाँ ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट्स हैं।
हम्म। हम्म।
आप चले आए अगर नागालैंड में तो नागालैंड तो उन्नीस सौ बावन से ही अलग नागा आलिम, नागा राष्ट्र बनाने की लड़ाई वहाँ चल रही है। और आप अगर त्रिपुरा चले आए तो त्रिपुरा मोथा बोलता है हम तो अलग ही हैं।
हम्म। हाँ। हम्म।
अब इन तीनों को कैसे केंद्र सरकार कंट्रोल करती है और अपनी पैठ बनाए रहती है, ये BJP का चैलेंज था।
हम्म।
तो यह मानना पड़ेगा कि Meghalaya में एक तो अलग हो गए हैं एनपीपी और BJP जो सबसे प्रबल थे, पर दूसरी तरफ जो congress और टीएमसी है ये कोई बहुत सबल विपक्ष है नहीं।
हम्म। हम्म।
अब एंटी इनकम्बेंसी भले ही काम कर रहा है कॉनराड सांगमा के खिलाफ, लेकिन कॉनराड सांगमा की पार्टी ही सबसे बड़ी पार्टी साबित होगी। हालांकि ये कहा जा रहा है कि जो 60 सीटें हैं और 40 चाहिए सरकार बनाने के लिए, तो उन्हें 40 तो कतई नहीं आने जा रहा है।
हम्म। हम्म।
यानी कि एक हंग असेंबली की स्थिति बनने जा रही है। वहाँ के जो आ, हालात बताए जा रहे हैं उसमें, जिसमें कि कोनराड सांगमा की एनपीपी सबसे बड़ी पार्टी रहेगी और दूसरे नंबर पर संभव है कि वहाँ फिर से भारतीय जनता पार्टी आ जाए, जो कि पूरे सीटों पर लड़ रही है।
हम्म।
पिछली दफ़ा वो बहुत 48 सीटों पर ही लड़े थे, बड़े डरते डरते। इस बार उन्होंने पूरे 60 सीटों पर चुनाव लड़ा है। पिछली बार 48 लड़के केवल दो प्राप्त कर पाए थे, इस बार 60 लड़के उन्हें लगता है कि उन्हें बहुत सीट आने वाले हैं।
हम्म।
तो मान के ये चला जा रहा है कि चुनाव के पहले एनपीपी और BJP दोस्त थे, अगर हंग असेंबली आती है तो शायद फिर से BJP और एनपीपी मिल जाएंगे।
हम्म। हम्म।
लेकिन ये हंग असेंबली की स्थिति है। वहाँ पर क्लियर कट न भारतीय जनता पार्टी जीत रही है, क्लियर कट न एनपीपी वहाँ पर जीत रही है, टीएमसी भी नहीं जीत रही है क्योंकि वो वहाँ पाँव ही जमा रही है।
हम्म। हम्म।
और रहा सवाल congress का, तो कहना पड़ेगा कि congress की स्थिति बड़ी स्थिति गड़बड़ है वहाँ पर।
congress.
अब चलिए नागालैंड,
हम्म।
और नागालैंड देखिए, नागालैंड कितना खूबसूरत, बहुत अच्छा एक ऐसा राज्य जहाँ के लोग और वहाँ की जो चादर लाल काली वाली होती है, सब लोगों को आपने देखा होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो नागालैंड को लेकर के ये था कि वहाँ जो स्थानीय मुद्दे हैं वो बड़े प्रभावी होंगे, भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ काम करेंगे। क्रिश्चियंस हैं वहाँ, अट्ठासी फीसदी क्रिश्चियन,
हम्म।
लेकिन ऐसा लगता है कि अगर एक राज्य इन तीनों राज्यों में भारतीय जनता पार्टी बड़े आराम से सत्ता में आ जाएगी तो वो नागालैंड है।
हम्म। अच्छा।
उसकी वजह बताई जा रही है कि वहाँ जो neiphiu rio हैं, जो कि एनडीपीपी उनकी पार्टी है, नेशनल डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी, चार बार सीएम रह चुके हैं पहले।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो पिछली दफ़ा जब 2018 में चुनाव हो रहे थे तो भारतीय जनता पार्टी ने वहाँ के नागा पीपल्स फ्रंट के साथ गठबंधन किया।
हम्म।
पर धीरे धीरे जब चुनाव नज़दीक आने लगे तो उसे समझ में आया कि वहाँ जो neiphiu rio की पार्टी है एनडीपीपी, वो ज़्यादा मजबूत है।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने चुनाव के ठीक पहले नागा पीपल्स फ्रंट से तोड़ लिया रिश्ता और एनडीपीपी से बना लिया रिश्ता, एकदम चुनाव के एन पहले, और उनका फैसला बड़ा सही निकला।
हम्म। हम्म। हम्म।
दोनों ने मिलकर सरकार बना दी,
हम्म।
एनडीपीपी और BJP ने।
और BJP. हम्म।
और कहा यह जा रहा है कि इस बार भी एनडीपीपी और BJP रेस में आगे हैं, क्योंकि विरोध में है नागा पीपल्स फ्रंट एनपीएफ, और उनके साथ आ गई है congress.
हम्म। हम्म।
यहां भी congress पिछली बार भी बड़ी दयनीय स्थिति में थी, इस बार भी कहा यह जा रहा है कि दोनों मिल करके भी 60 सीटों पर नहीं लड़ पाए हैं।
हम्म। हम्म।
congress 23 पे लड़ पाई है और एनपीएफ 22 पे लड़ पाई है, क्योंकि एनपीएफ के सारे कैंडिडेट, सारे विधायक चले गए थे एनडीपीपी में।
हम्म।
जब नतीजे आए तो उन्होंने सरकार बना ली वहां। अब आप ये देखिए कि congress की इन दोनों राज्यों में जो स्थिति है वो बड़ी गड़बड़ है। इन दोनों राज्यों में जब से गठन हुआ था 1972, तब से congress Meghalaya और नागालैंड दोनों जगहों में अच्छी स्थिति में हमेशा होती थी। लेकिन ये जो पिछले चुनाव है, इन चुनाव से दोनों राज्यों में ऐसा लग रहा है कि स्थानीय दलों को बहुत तरीके से साध लिया है BJP ने, और BJP किसी तरह से सत्ता में आने का एक फुटहोल्ड तलाश ले, ले रही है।
हम्म।
नागालैंड में स्पष्ट दिखाई पड़ रहा है कि एनडीपीपी वहां जीत की तरफ अग्रसर है, मजबूती से लड़ रही है। अभी उसकी सरकार भी थी, चार बार के मुख्यमंत्री रहे हैं एनडी neiphiu rio, और फिर से शायद वो मुख्यमंत्री पांचवी बार बन जाएं।
हम्म।
उसकी वजह ये बताई जा रही है हिमांशु कि वहाँ जो नागा नागालिम का डिमांड है उसको किसी तरह से अमित शाह ने सेटिस्फाई करने की कोशिश की है कि आपका ऑटोनोमस काउंसिल बना देंगे। वो तो सेपरेट झंडा मांगते हैं, सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन मांगते हैं, लेकिन अब वो सब तो होना नहीं है।
हम्म।
लेकिन उनकी मांग को पार्शियली, आंशिक रूप से उसको फुलफिल करके वो जो ट्राइबल वोट्स हैं उसको अपनी तरफ करने या एनडीपीपी को दिलवाने का एक बना लिया है गेम प्लान BJP ने।
हम्म।
इस कारण से त्रिपुरा, मुझसे पूछेंगे अगर कि Tripura-Nagaland और Meghalaya में एक वो राज्य जहां 100% सत्ता में आ जाएगी भारतीय जनता पार्टी और उसकी सहयोगी, तो वो नागालैंड है।
हम्म। नागालैंड में आ जाएगी भारतीय जनता पार्टी के साथ एनडीपीपी, इसके अलावा Meghalaya में एनपीपी को और त्रिपुरा में, क्योंकि इस बार कॉम्बिनेशन जो है लेफ्ट और congress का रहा वहाँ पर, तो उसकी स्थिति पर भी एक बार, क्योंकि हम लोगों ने पहले भी बात की है लेकिन इस बार भी क्या?
हम्म हम्म। देखिए, भारतीय जनता पार्टी के लिए त्रिपुरा एक गेटवे की तरह बना, क्योंकि त्रिपुरा पहली बार 2018 में उन्होंने जीता था,
हम्म हम्म
तो उसका एक रिपल इफेक्ट जो है वो पूरे उत्तर पूर्व में गया।
हम्म
आज आप जब बात कर रहे हैं कि नागालैंड में वो सरकार में रहेगी, पिछले पाँच साल पिछले सरकार में थी वो, Meghalaya में उसने किसी तरह से वो गठबंधन बना लिया था और सरकार में थी।
हम्म हम्म हम्म
इस बार भले ही वो अलग हो गए चुनाव से पहले, लेकिन जो स्थिति हंग असेंबली जैसी बन रही है उसमें भी अगर कोई गठबंधन बनाता हुआ दिखेगा तो वो BJP उसकी भूमिका होगी।
हम्म हम्म हम्म
क्योंकि होता क्या है उत्तर पूर्व में हिमांशु की जो दिल्ली में सरकार होती है
हम्म
वो उत्तर पूर्व में सरकार बनने बनाने उलट पुलट में बड़ी कामयाब हो जाती है, क्योंकि दिल्ली से बड़ा सीधा संबंध रहता है उत्तर पूर्व के राज्यों का।
हम्म
अनुदान, सीमावर्ती राज्य हैं, बहुत सी ऐसी ट्राइबल डिमांड हैं, वो वो जो संविधान की वो जो शेड्यूल सब हैं उसमें आने वाले सारे राज्य हैं, तो बड़ा सीधा संबंध है वहाँ पर।
हम्म हम्म
नागालैंड में एक आपको और बात बताता चलूँ कि वहाँ पर एक बड़े पॉपुलर लीडर सामने आ गए हैं BJP के लिए, इमना अलोंग।
अच्छा।
तेजमा इमना, एक मोटे से छोटी आंखों वाले बड़े हंसमुख, वहाँ भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं वो, और बड़े ही वो दिलखुश और सोशल मीडिया पे बड़े फेमस हैं वो।
हम्म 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 हम्म
तो उनकी वजह से भी इस बार ऐसा लग रहा है कि एक एज मिल रहा है भारतीय जनता पार्टी को। बड़े अच्छी हिंदी बोल लेते हैं और वहाँ के ट्राइबल कल्चर को बिलोंग करते हैं और देखने में बड़े ही प्रिय हैं सबों को।
हम्म हम्म
तो नागालैंड में ये काम कर रही है और भारतीय जनता पार्टी को मजबूत करने में इस तरह के कैरेक्टर्स बड़े काम आए वहाँ पर। Meghalaya और नागालैंड में केंद्र से जुड़ाव है, उसने मदद तो किया, पर त्रिपुरा की बात अगर करते हैं तो त्रिपुरा में 2018 तक एक भी सीट नहीं जीत पाई थी भारतीय जनता पार्टी, एक भी सीट नहीं जीत पाई थी, और अचानक से उसने वहां सरकार बना दिया।
हम्म हम्म
इन तीनों राज्यों में 60 60 60, 180 सीटों का मसला है, दो तारीख को नतीजे आएंगे।
हम्म हम्म हम्म
तो जो त्रिपुरा की 60 सीटें थी उसमें 36 सीटें भारतीय जनता पार्टी जीत गई, अकेले बिना किसी सहयोगी के 36 सीटें।
हम्म
और जब जीत हो गई, सरकार बन गई, विप्लव देव की सरकार हुई। पर दिक्कत ये हुई, विप्लव देव की सरकार जब चली तो एक नौबत ऐसा आया कि उनको हटाना पड़ा भारतीय जनता पार्टी को।
हाँ।
अब ये जो गैम्बल था ये गुजरात में तो सफल हो गया कि आपने पूरी कैबिनेट बदल दी, मुख्यमंत्री बदल दी, लेकिन वो पीएम का राज्य था, ये राज्य प्रधानमंत्री का राज्य नहीं है त्रिपुरा।
हम्म। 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 हम्म।
और यहां ऐसा लग रहा है कि आपने कोई गलती की थी क्या? क्या ये जो जनता की नाराजगी थी उससे बचने के लिए आपने मुख्यमंत्री बदला, तो जनता की नाराजगी थी या तो आपको पता लग गया था ना?
हम्म। हम्म।
और जनता को आप नाराज होने का मौका नहीं देना चाहते हैं, उनसे वो हक छीन लेना चाहते हैं क्या कि नाराज कैसे होगी, हमें कैसे हराएगी?
हम्म। हम्म।
तो आपने पूरा सिस्टम ही वहां बदल दिया और मानिक सरकार वहां पर मुख्यमंत्री बना दिए गए।
हम्म।
तो ये एक कहीं ना कहीं बात जो है लोगों के दिमाग में चल रही है वहां पर। और त्रिपुरा में कहा यही जा रहा है कि त्रिपुरा मोथा जो पार्टी है वो बहुत बड़ी भूमिका निभाने जा रही है। देखिए 20 सीटों पर उसका दबदबा है ट्राइबल इलाकों में, और कहा यह जा रहा है कि 20 में से शायद वो 15 जीत जाए।
हम्म।
अगर वो 15 जीत जाती है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को इस इलाके से 10 सीटें आई थी पिछली दफ़ा इस मोथा वाले इलाके से, तो अगर सारी सीटें वहां से मोथा जीत जाएगी तो भारतीय जनता पार्टी जो 36 पे खड़ी थी
हम्म। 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 नीचे आ जाएगी, हम्म।
वो नीचे आ सकती है। ये मैं मानता हूं कि भारतीय जनता पार्टी शायद सबसे बड़ी पार्टी रहे,
हम्म।
और लेकिन बहुमत का जो आंकड़ा है वो इकतीस पर है और 36 था, तो अगर 5-6 सीट भी गड़बड़ाता है मामला तो वो हंग असेंबली में तब्दील हो जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब देखिए वहां पर दूसरी जो बड़ी प्लेयर है, जो मेन प्लेयर है, वो है लेफ्ट।
हम्म।
इस बार लेफ्ट की वोट परसेंटेज कभी नहीं घटी है, वो 40% के ऊपर हमेशा रही है। भारतीय जनता पार्टी पहले आ, कम कम लाती थी, पिछली दफ़ा सारे congress के वोट भारतीय जनता पार्टी में चले गए तो वो 43% आ गई, पर फिर भी लेफ्ट को 40% वोट आए थे।
हम्म। हम्म।
तो लेफ्ट के अपने सेट वोट बैंक हैं। congress इस बार लेफ्ट के साथ आ गई, अब congress के पास कुछ है नहीं, 2-3% वोट है, लेकिन वो तो साथ लड़ गए हैं।
हम्म।
तो यानी कि लेफ्ट congress कंबाइन जो है वो एक मेजर चैलेंज है।
हम्म।
और अगर मान लीजिए कि टिपरा मोथा अगर वो अपने इलाके में जीत जाती है तो भारतीय जनता पार्टी के लिए ये चिंता का विषय हो जाएगा, क्योंकि टिपरा मोथा ने रिप्लेस किया है आईपीएफटी को, जो कि BJP का पिछला सहयोगी था जब 2018 में वो जीते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज आईपीएफटी चूंकि अलग त्रिपुरा त्रिपुरा लैंड का मांग पूरा नहीं कर पाई या BJP से पूरा करवा नहीं पाई, तो अब उसे कोई पूछता भी नहीं है वहां।
हम्म। हम्म।
वहाँ कोई पूछता भी नहीं है उसे, और उसकी जगह ले लिया है इस पार्टी ने टिपरा मोठा जिसका नाम है और जिसके देव प्रद्युत देव वर्मा जिसके लीडर हैं, वहाँ के राज परिवार से ताल्लुक़ रखते हैं। तो सत्ता की चाबी जो है वो इस बार टिपरा मोठा के पास है और बावजूद उसके कि कई प्रेडिक्शंस कह रहे हैं कि स्वीप हो सकता है BJP का त्रिपुरा में, लेकिन मुझे लगता है कि वहाँ भी एक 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 हंग असेंबली जैसी स्थिति रहेगी जिसमें लार्जेस्ट पार्टी रहेगी BJP
हम्म। हम्म।
और दूसरे नंबर पर रह सकता है टिपरा मोथा, और टिपरा मोथा के आसपास की ही
हम्म। कुछ सीटें।
सीटें जो हैं वो लेफ्ट और congress ले सकती है, दो सीट आगे, पांच सीट आगे, दो सीट कम। लेकिन अगर इस तरह का कॉम्बिनेशन बनता है तो फिर भारतीय जनता पार्टी को किसी से मदद लेनी पड़ेगी।
हम्म। आपने प्रेडिक्शन की बात की तो आज प्रेडिक्शन हुए भी हैं, एग्जिट पोल्स भी आए हैं, तो मैं चाहूँगा कि उस पर भी थोड़ी बात हो। त्रिपुरा को लेकर जो प्रेडिक्शन है वो ज़्यादातर यही है कि BJP क्लीन स्वीप कर रही है, जैसे पिछली बार किया था मैंने ज़्यादातर देखे उन सभी प्रेडिक्शंस में यही था कि 25 से और 45 तक, मतलब अगर सारों ये रेंज ज़्यादा हो गई तो फिर मान के चलिए कुछ बता रहे हैं कि 35 से 45 तक होंगे, किसी ने बताई है 25 सीटें, किसी ने बताई है 30 सीटें, तो इस तरह से बता रहे हैं।
नहीं, ये तो रेंज बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया। देखिए, इकतीस सीटें वहाँ चाहिए सरकार बनाने के लिए, है ना, और स्वीप अगर है तो वो छत्तीस के पार जाएगा, क्योंकि पिछली दफ़ा वो छत्तीस ला चुके हैं।
हाँ। हम्म। हम्म।
मुझे लगता है कि वो छत्तीस से घटेंगे, क्योंकि उनका जो सपोर्ट बेस है ट्राइबल वाला वो प्रभावित हो चुका है टिपरा मोथा की वजह से, और बाकी अगर इंटैक्ट रहता है उनका, क्योंकि उन्हें मुझे याद है करीब दस सीटें आई थीं ट्राइबल इलाके से, जहां पर अभी प्रद्योत देव वर्मा जीत रहे हैं, और प्रेडिक्शंस भी कह रही हैं कि वो जीत रहे हैं, वो बीस में से पंद्रह के आसपास वो जीत रहे हैं, प्रेडिक्शंस ऐसा बता रही।
हम्म। हाँ हाँ। हम्म। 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 हम्म।
तो अगर वो सारी सीट प्रद्योत जीत रहे हैं, टिपरा मोथा जीत रही है, तो फिर भारतीय जनता पार्टी को वहाँ नुकसान है।
हम्म। हम्म। यानी कि डिफरेंसेस जो है, कुछ जो 45 बता रहे हैं या 35 बता रहे हैं और कुछ बता रहे हैं 25, तो ये जो ये जो गैप है एक 35 से 25 के बीच में, तो 10, 15, 20 सीटों का ये ट्राइबल सीट्स।
मुझे ये तो इतना तो तय है कि भारतीय जनता पार्टी, हाँ, भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी है, ये मान लीजिए वहाँ पे।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर टिपरा मोथा जीत गया है जैसा कि बताया जा रहा है और जैसा कि बहुत कॉन्फिडेंट है, तो आप ये समझ लीजिए कि उस एरिया में अगर टिप उस बीस सीटें हैं तो चालीस में से चालीस में से चालीस सीट जिताना किसी जीतना किसी के लिए, BJP के लिए तो वो इम्पॉसिबल है ना।
हम्म। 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 बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
चालीस में से तीस जीतना इम्पॉसिबल है, है ना।
हम्म। हम्म।
इसीलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि उस उन चालीसों में, उन बीस में भारतीय जनता पार्टी को नहीं मिल रहा है वोट, क्योंकि सब नाराज़ हैं, कह रहे हैं कि हमारा आपने बोला था कि हमें टिपरा लैंड देंगे आप, अब आपने नहीं दिया, तो वो ट्राइबल सेंटिमेंट्स अगेंस्ट चली गई हैं।
हम्म। हम्म।
पिछली बार फॉर में थी, उन्होंने कहा था हम देंगे आपको, इस बार वो अगेंस्ट हो गई हैं और उसका फ़ायदा उठा रहे हैं कौन?
हम्म। हम्म। हम्म।
प्रद्युत देववर्मा, उन्होंने अपनी पार्टी बना करके वहाँ सेंटिमेंट्स जो है अपनी तरफ कर लिया है और कहते हैं कि हमें जो टिपरा लैंड देगा हम उसके साथ जाएंगे।
हम्म।
उनकी शर्त भी बहुत कड़ी है।
हम्म।
तो अब भारतीय जनता पार्टी के लिए वो एरिया अगर साफ हो जाता है तो बचता है चालीस, क्योंकि टोटल साठ ही है।
हम्म।
अब चालीस में से उसे कितना लेना है, वो तीस ले सकती है, वो पच्चीस ले सकती है, वो बत्तीस ले सकती है, लेकिन वो छत्तीस नहीं ले पाएगी जो पिछली बार वो टोटल ले पाई थी।
हम्म। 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 हाँ, तो ये मतलब हालांकि गठबंधन की बात हो रही है, BJP प्लस की बात हो रही है।
अब अब गठबंधन किसके साथ वो बनाएगी?
हम्म।
अब सवाल ये उठता है कि गठबंधन अदर्स के पास कितनी सीटें आती हैं, क्योंकि यही तीन बड़े प्लेयर हैं, इनके अलावा किसके पास आती हैं?
हाँ हाँ। हम्म। अदर्स के अदर्स के पास ज्यादा सीटें, कोई कोई शून्य बता रहा है, कोई एक बता रहा है, यही स्थिति है।
हाँ, तो वो वहाँ पर अगर हंग असेंबली हो जाती है तो बड़ा बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी कि कौन किसके साथ सरकार बनाए, क्योंकि टिपरा मोथा कहती है कि जो कहेगा कि टिपरा लैंड बनेगा हम उसके साथ जाएंगे, ये कोई नहीं कह सकता है कि देश को छोड़ करके कोई आप अलग।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन यहाँ है कि हो सकता है कि विद इन कॉन्स्टिट्यूशन अगर कोई सोल्यूशन BJP उन्हें देने के लिए तैयार हो जाए,
हम्म। हम्म। क्योंकि केंद्र में सरकार भी है।
सरकार है, तो वो हो सकता है कि वो तैयार हो जाए, लेकिन वो उन्हें विश्वास नहीं है कि भाई आपको 2018 में तो वोट दिया था तो आपने क्या किया था, फिर आप सरकार बना लेंगे और फिर हम बेवकूफ़ बन जाएंगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो कुछ ना कुछ वहाँ पर पेंच है।
हम्म।
अगर हंग असेंबली आती है तो फिर वहाँ पर मामला खींचेगा।
हम्म।
अगर BJP सरकार बना लेती है और 60 में वो ले आती है इकतीस, तो चलिए ठीक है, तब तो फिर कोई दिक्कत नहीं है।
चलिए और हम्म।
लेकिन congress और लेफ्ट और टिपरा मोथा, इन दोनों को सीटें मिल रही हैं और कहीं ऐसा ना हो कि इन दोनों को मिला करके आंकड़ा इकतीस के पार हो जाए, बहुमत का आंकड़ा बन जाए।
हम्म। हम्म।
ये एक बहुत बड़ा
पेच है।
वहाँ पेंच है और वॉच करने वाली बात होगी वहाँ।
चलिए, और Meghalaya की बात करें तो वहाँ पर त्रिशंकु वाली स्थिति जो हम लोगों ने बात भी की, वही बनती हुई एनपीपी हालांकि सबसे आगे निकलती हुई आ, हाँ।
हाँ, वहाँ हाँ, सबसे बड़ी पार्टी कॉनराड सांगमा की तो रहेगी वहाँ पर, पर सवाल यहाँ है कि कॉनराड सांगमा अकेले वहाँ पर इकतीस सीट नहीं ला पाएंगे।
हम्म। जहाँ कोई बता रहा है बाईस सीटें, कोई चौबीस, कोई अट्ठारह से चौबीस, हाँ मतलब हाँ हाँ।
हाँ, तो अगर नहीं ला पाएंगे तो उन्हें किसी की मदद चाहिए। भारतीय जनता पार्टी चूंकि वहाँ साठ पे लड़ रही है, अड़तालीस लड़के दो ला पाई थी, साठ लड़के वो पाँच या छः अगर ले लेती है या आठ ले लेती है तो वो निश्चित ही कॉनराड को सपोर्ट करेगी, यानी कि एनपीपी को सपोर्ट करेगी।
हम्म। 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 हम्म।
तो एक हंग असेंबली की स्थिति में ये दोनों सरकार बना सकते हैं।
और congress इसमें क्योंकि सेकंड नंबर पे आती हुई नजर आ रही है, तो उसको में भी वो सरकार में हो आगे चलकर।
आ, अब देखिए, अगर देखिए टीएमसी और congress तो साथ नहीं जा सकते हैं।
हालांकि अन्य के खाते में भी बहुत सारे लोग तो बहुत अलग अलग बता रहे हैं। अदर्स के खाते में कोई बता रहा है उनतीस सीटें आ जाएंगी, कोई बाईस सीटें बता रहा है, हालांकि कुछ लोग चार और चार से आठ भी बता रहे हैं, लेकिन अगर हाँ वहां पे स्थिति थोड़ी हम्म।
हाँ, देखिए कोई ठीक नहीं है, पर वहाँ दिक्कत क्या है, एक तरफ है एनपीपी वो केवल BJP के साथ जा सकती है, फिर BJP वो टीएम के साथ नहीं, टीएमसी के साथ नहीं जा सकती है, टीएमसी वो BJP के साथ नहीं जा सकती है, वो congress के साथ नहीं जा सकती है, फिर है congress वो ना BJP के साथ जा सकती है ना टीएमसी के साथ जा सकती है, तो क्या वो एनपीपी के साथ जा सकती है?
हम्म। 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 हम्म।
तो सब वहाँ पर पाँच छः बड़े दल लड़ रहे हैं और सब एक दूसरे के खिलाफ हैं, तो कोई गठबंधन हंग असेंबली में कैसे बनेगा ये देखना पड़ेगा।
हम्म।
हंग असेंबली वहाँ Meghalaya में आ जाएगी, ये करीब करीब तय है।
चलिए, और इसके बाद आखिरी बचता है नागालैंड। वहाँ पर एनडीपीपी जो कि हम लोगों ने बात भी की, BJP जिसमें शामिल है, वो अड़तीस से अड़तालीस सीटें कोई बता रहा है, और वहीं एनडीए की चौवालीस सीटें या फिर उनतालीस सीटें, वो क्लीन स्वीप करने वाली स्थिति में है।
अब वो चुनाव जीत जाएंगे, चुनाव जीत जाएंगे वो, हाँ वो चुनाव जीत जाएंगे वहाँ, हाँ वो वो जीत जाएंगे। एनडीपीपी और BJP 40 सीटें एनडीपीपी लड़ रही है, 20 सीटें BJP लड़ रही है, 60 सीटें हैं वहाँ पर, और इन 60 सीटों में आप मान कर चलिए कि वो 40 सीटें जीत जाएंगे दोनों मिला करके।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वहाँ एक हैप्पी पोजीशन है BJP के लिए।
हम्म।
और ये दोनों राज्य जो हैं BJP वहाँ के जो स्थानीय पार्टियाँ हैं उनको सेट करने में सफल हो सकती है, क्योंकि वो दिल्ली में सत्ता में है।
स्थानीय मुद्दे या फिर स्थानीय पार्टियां इन पूर्वोत्तर के जो इलेक्शंस हुए हैं उसमें ज़्यादा हावी रहे हैं, और सरकार दो तारीख को क्योंकि ऐलान होगा नतीजों का, तो उसमें बहुत बड़ा फैक्टर नज़र आने वाला है।
बहुत बहुत बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
चलिए संजीव जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए, और हमारे दर्शक भी बताएं नागालैंड, Meghalaya और त्रिपुरा में कौन आ रहा है, आपको क्या लगता है? एग्जिट पोल्स भी आ रहे हैं धीरे धीरे और वो भी कुछ इशारा कर रहे हैं कि अलग अलग जगह पर किन किन की सरकार बन सकती है। आपको क्या लगता है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। बहुत बहुत शुक्रिया।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.